Hey guys welcome back to my channel. कैसे हो आप लोग? मैं हूं भावना। मैंने आज आपके साथ जो वीडियो शेयर किया है वो किया है ये ब्यूटीफुल सा मेकअप लुक शेयर। ये मैंने किया है क्रिसमस के लिए। क्रिसमस पार्टी पे आप ऐसे मेकअप लुक क्रिएट कर सकते हैं। बहुत इजी है, बहुत सिंपल है, तो बहुत जल्दी से टर्न आउट भी हो गया था। और I hope आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगेगा, आप इस वीडियो को एंजॉय करेंगे। मैंने यहाँ पर कोई रेड टॉप नहीं डाला था, मैंने आई शेडो भी रेड यूज़ नहीं किया था, सो that मैंने लिपस्टिक रेड रख ली थी। पहले मैंने सोचा था लिपस्टिक मैं न्यूड या पिंक रखूँगी। पिंक लगाते लगाते मैं बहुत ज़्यादा बोर हो गई थी, तो मुझे लगा कि इस शेड के साथ क्रिसमस मेकअप है, रेड करते हैं, रेड लिपस्टिक यूज़ करती हूँ तो ज़्यादा अच्छी लगेगी। और जब मैंने रियल में रेड लिपस्टिक लगाई तो मेकअप कुछ ज़्यादा इन्हेंस होकर आया, बहुत ज़्यादा अच्छा लगने लगा। शायद कि मैं अगर न्यूड रखती या पिंक रखती तो इतनी अच्छी नहीं लगती जितनी रेड के साथ इसमें गेटअप आई है। I hope आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगेगा। तो चलिए बकबक बहुत हो गई, जल्दी से देख लेते हैं मेकअप लुक। मेकअप क्रिएट किया है, कैसे इतना ब्यूटीफुल सा टर्न आउट होकर आया है ये मेकअप लुक। तो चलिए जल्दी से देख लेते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे बड़ा सा लाइक कर देना। साथ में अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। पहले subscribe कीजिएगा, then उसके बाद वीडियो एंजॉय कीजिएगा। तो चलिए जल्दी से वीडियो देख लेते हैं मेकअप लुक मैंने कैसे क्रिएट किया है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले मैं मेकअप स्टार्ट करने से पहले अपना वही करूँगी Skin care, जो लोग मुझे फॉलो करते हैं वो अच्छे से जानते होंगे। मेकअप से पहले, मेकअप के बाद भी मैं Skin care करती हूँ। सबसे पहले मैंने लिया है Good vibes का हनी ग्लो Face Toner. उसके बाद मैं लूँगी Purplle का Face Serum, जो कि है oil control tea tree and papaya oil के साथ। अगर आपकी ऑयली स्किन है तो आप इसे बाय कर सकते हो, बहुत अच्छा रिजल्ट है इसका। आपकी स्किन बहुत अच्छे से स्मूथ कर देगा, आपका बेस बहुत अच्छा कर देता है। उसके बाद मैंने लिया है Innisfree का एलोवेरा जेल। मेरा ऑलमोस्ट ये ख़त्म हो चुका है, थोड़ा सा ही रह गया है। अच्छे से आप अपनी स्किन को बूस्टर कर लो, अच्छा सा आपने एक बेस तैयार कर लेना है ताकि आप जो भी मेकअप करो बहुत अच्छे से फ्लॉलेस लगे, आपका मेकअप ग्लो करे, आपकी स्किन हार्म, आपकी मेकअप कोई भी मेकअप आपकी स्किन को हार्म ना पहुंचाए। उसके बाद मैंने ली है स्विस ब्यूटी की ये आईब्रो किट और दो शेड मिक्स करके मैं अपनी आईब्रो फिल कर लूँगी नेचुरल शेप में एच बनाते हुए। उसके बाद सबसे पहले मैं करूँगी आई मेकअप। उसके लिए मैंने लिया है स्विस ब्यूटी का ये कंसीलर और मैं अपनी आईलिड पे लगा लूँगी इसे।
मेरा शेड है I think zero two shade number और शेड नेम मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर लूँगी, आप चेक कर लेना। और मैं ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से इसे ब्लेंड करूँगी। जब भी ब्यूटी ब्लेंडर यूज़ करते हो, जब भी मेकअप करते हो, सबसे पहले आपने क्या करना है, ब्यूटी ब्लेंडर को थोड़ी देर के लिए ना पानी में डिप करके रख दिया करो, उसे फिर अच्छे से स्क्वीज़ करके फिर उसे यूज़ किया करो। उसके बाद मैंने ली है ये पर्पल की लिप बॉल, मैंने lip balm लिया है और अपनी लिप को मॉइस्चराइज़ कर लूँगी। जितनी देर तक मेरे मैं अपना मेकअप कंप्लीट करूँगी तब तक मेरे लिप अच्छे से मॉइस्चराइज़ हो जाएंगे। उसके बाद मैंने लिया है मेबलिन का कॉम्पैक्ट, Maybelline Fit Me का कॉम्पैक्ट, मेरा shade I think one twenty eight warm nude है। और उसके बाद मैं ये लूँगी मेकअप रेवोल्यूशन की आई आई शेडो पैलेट, ये मैं फ़र्स्ट टाइम यूज़ कर रही हूँ। और मैं ये दो शेड मिक्स करके अपना आईलिड पे लगाऊंगी, मैं क्रीज पे लगाऊंगी इसे और दोनों शेड लूँगी और थोड़ा थोड़ा मैं शेड लूँगी और मैं प्लेस करूँगी अपनी आई क्रीज पे। थोड़ा थोड़ा शेड लेना है और आपने लगाना है फिर, और ब्लेंड बहुत अच्छे से करना है। उसके बाद ये मैंने लिया है डार्क ब्राउन शेड और मैं अपने आउटर we पे इसे रखते हुए प्लेस करूँगी। थोड़ा सा शेड लेना है और आपने ब्लेंड करना है, थोड़ा सा शेड लेना है, आपने ब्लेंड करना है। अगर आप थोड़ा थोड़ा शेड लोगे तो आपको जो प्रॉपर शेड चाहिए ना वो आपको मिल जाएगा, नहीं तो उससे कभी आप थोड़ा बहुत कभी एक साथ लेके लगा लोगे ना तो बहुत ज़्यादा अजीब सा थिकनेस दिखेगी शेड में और ना एक क्लीननेस नहीं आएगी। थोड़ा थोड़ा लेके लगाओगे और ब्लेंड करोगे बहुत अच्छा कलर आएगा जो आपको चाहिए। जितना भी आप कलर चाहते हो, डार्क लाइट आप उस हिसाब से रख सकते हो। उसके बाद ये मैं शिमरी सा शेड लूँगी, ये शैम्पेन गोल्ड कलर लूँगी मैं और इसे मैं अपनी आईलिड पे प्लेस करूँगी फिंगर की हेल्प से। थोड़ा थोड़ा लेना है और मैं अपनी ऐसी फिंगर की, क्योंकि आपको पता है ऐसे शेड ना क्या होता है ब्रश से नहीं पिक होते हैं अच्छे से। उसके बाद मैं ये डार्क गोल्डन शेड लूँगी और ये आ, मेरे पहले शेड और मेरे ब्राउन शेड के बीच में बिल्कुल मिड में लगाऊंगी ताकि मेरा शेड कुछ भी और ना लगे, एक अच्छी सी लुक आए मेरे आई मेकअप की। और एक ब्रश लेके इन्हें मिक्सअप कर लूँगी अच्छे से, हल्का हल्का सा हाथ मार के कि कुछ भी जो ऊपर नीचे होगा वो सब बैलेंस हो जाएगा। उसके बाद मैंने आईलाइनर के लिए लिया है मेबलिन का क्लोसल वाला आईलाइनर। आई लैशेज़ मैंने लगा ली है ऑफ कैमरा। उसके बाद मैंने लिया है नायका का मस्कारा। ये मस्कारा रियल में बहुत अच्छा है। मैं I think second third video में अपनी ये यही वाला लगा रही हूँ मस्कारा। वही तीनों शेड अप्लाई करूँगी मैं अपनी लोअर लैशेज़ लाइन में, ब्राउन, लाइट क्रीम कलर और चैम्पियन गोल्ड कलर लेके इनर कॉर्नर पे लगाते हुए अपना आई मेकअप मेरा कंप्लीट करूँगी। लोअर लैशेस लाइन में मैं मशकारा लगाऊँगी। मशकारा बाद में लगाया करो, पहले जो भी शेड लगाना है वो लगाओ, फिर उसके बाद मशकारा लगाओ। उसके बाद मैंने ये ली है न्यूट्रीडर्म की face cream moisturiser, vitamin E के साथ है ये। आपका स्किन टाइप जो भी है आप ये ले सकते हो, यूज़ कर सकते हो। इसका रिज़ल्ट मुझे रियल में बहुत अच्छा लगता है। जब भी मैं इसे यूज़ करती हूँ मेरी स्किन ना एक ना बहुत अच्छा ग्लो, एक शाइन सी बनी रहती है मेरे फेस पर। मुझे इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा लगता है। उसके बाद ये मैंने लिया है वेट एंड वाइल्ड का फेस प्राइमर। आज ही आपके सामने यूज़ कर रही हूँ। अभी मैंने इसकी पैकेजिंग खोली है, आपने देखा होगा। ये टिंटेड बेस शेड में है और इसे मैंने अपने पोर्स को फिल कर लिया है ताकि मैं जो फाउंडेशन लगाऊँ वो अच्छे से स्प्रेड हो जाए मेरे फेस पे। फाउंडेशन के लिए मैं लूँगी मे मेबलिन का फिट मी फाउंडेशन। मेरा शेड 128 है, warm nude. मैं फिंगर की हेल्प से इसे सारे में फैला लूँगी, अच्छे से स्प्रेड कर लूँगी और मैं ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से इसे अच्छे से ब्लेंड करूँगी। हमेशा कहती हूँ ब्लेंडिंग बहुत ज़रूरी होती है। जितना टाइम ब्लेंडिंग पे दोगे उतना आपका मेकअप ग्लो करेगा, आपका मेकअप काला नहीं पड़ेगा, उतनी काफ़ी देर तक आपका मेकअप स्टे रहेगा, आपकी स्किन ग्लो करेगी। उसके बाद मैंने लिया है कंसीलर इनर कॉर्नर और आउटर कॉर्नर पे अंडर आई में लगाऊँगी इसे थोड़ा थोड़ा लेकर। बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में मैंने नहीं लगाया है कि मैं ब्लेंड कर लूँगी। वही मैं आपको कह रही हूँ, जितना ब्लेंड करोगे उतना मेकअप आपका अच्छा लगेगा। मेरे को भी पहले कुछ आ, ऐसी वो चीज़ें थी जो मुझे भी प्रॉपर नहीं पता थी, धीरे धीरे मैंने भी सीखा है, तभी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। और इसे ब्लेंड करना है। उसके बाद कॉम्पैक्ट, सर्दी का टाइम है, बहुत ज़्यादा कॉम्पैक्ट मत लगाना, बहुत हल्के हाथ से थोड़ा थोड़ा क्वान्टिटी में लेके मैंने इसे बस हल्का सा सेट किया है, मैंने बहुत ज़्यादा नहीं लगाया है। कंटोर के लिए मैं लूँगी स्टिक, क्योंकि ये कंटोरिंग स्टिक, और थोड़ा थोड़ा कंटोरिंग कर लूँगी मैं। कंटोरिंग मैंने कंटोरिंग करने के बाद मैंने इस पर ब्राउन्ज़र भी लगाया था, वो भी आपको पता चल जाएगा। मैं इसे ब्लेंड कर लूँगी इस ब्रश की हेल्प से। अब देख सकते हो मेरा मेकअप ना अलग ही ग्लो कर रहा है। कुछ टिप्स फॉलो करोगे ना अपने मेकअप करने से पहले तो आपका मेकअप ऑटोमेटिकली बहुत अच्छे से ग्लो करेगा। और उसके बाद मैंने लिया है लैक्मे का शिमर ब्रिक। इसमें से सिर्फ मैं एक पिंक शेड लूँगी, हमेशा मैं टू शेड मिक्स करके लगाती हूँ, लेकिन मैंने अभी कुछ और भी लगाना है इस पर दूसरा शेड ब्लश, तो फिर मैंने सिर्फ एक ही शेड लिया है पिंक शेड, और पिंक शेड लगा लेकर मैं ब्रश में थोड़ा थोड़ा लेकर मैंने इसे ब्लेंड कर लिया। उसके बाद मैंने लिया है मेकअप रेवोल्यूशन का फेस पैलेट, उसमें से मैंने ये लिया है ब्राउन्ज़र, ब्राउन्ज़र शेड लिया है और मैं कंटोरिंग के ऊपर अप्लाई कर लूँगी। बहुत ज़्यादा ग्लोइंग ग्लोइंग फेस हो गया था, बहुत अच्छा लग रहा था फेस, बहुत अच्छी लुक आई थी।
और ये मैं उसी के ऊपर जिस पे मैंने कंटूरिंग करी थी उसी पे थोड़ा थोड़ा लेकर प्लेस कर लूँगी अच्छे से। और ब्लश के ऊपर मैंने वही ब्लश लिया है जो मैं भी आपको दिखा रही थी। एकदम ग्लॉसी ग्लॉसी सा ग्लोइंग ग्लोइंग सा मेरा फेस हो गया था बहुत ज़्यादा। फ्लैट शेडर ब्रश ले लूँगी और ये शेड लेकर मैं अपनी ब्रो बोन में इनर कॉर्नर में अप्लाई करूँगी इसी ब्रश की हेल्प से। कितना प्यारा हुआ था ना, कितना सिंपल सा मेकअप लुक है। कुछ भी बहुत ज़्यादा हमने यूज़ नहीं किया कि बहुत ज़्यादा हमने एक ही आई शेडो पैलेट में से हमने शेड लिए हैं। उसके बाद मैंने लिया है मेबलिन का आ, ये हाइलाइटर, बहुत प्यारा हाइलाइटर है। अगर आप एक बार यूज़ करोगे तो आप इसके फ़ैन हो जाओगे। मैं जब से इसे यूज़ करने लगी हूँ मुझे ऐसा लगता है मैं अपनी हर वीडियो में इसे ही यूज़ करूँ। उसके बाद मैं जितना भी एक्सेस मेरा lip balm है वो मैं रिमूव कर दूँगी इससे, टिश्यू से। मैंने लिपस्टिक के लिए जो लिपस्टिक ली है ये मैंने लोकल मार्केट से बाय करी थी। ये रेड मैट लिपस्टिक है, मेरे को नेम इसका नहीं पता। और ये फाइनली मेरी लुक है, मेकअप लुक ये ऐसे क्रिएट हुआ है। आई होप आप लोगों को ये पसंद आया होगा। मैं मिलती हूँ आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में।